Pica. Pica is basically a feeding disorder. Feeding disorder जो है उसमें तीन मेन डिसऑर्डर्स आते हैं। एक पीका डिसऑर्डर आता है, एक रूमिनेशन डिसऑर्डर आता है और जो थर्ड वन है वो रिस्ट्रिक्टिव फूड इनटेक डिसऑर्डर आता है। तो इनमें से जो मोस्ट कॉमनली और मोस्ट प्रिवेल्ड डिसऑर्डर है that is the पीका। अब पीका बेसिकली है क्या? पीका एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो कि बेसिकली उसमें न्यूट्रिशन वैल्यूज़ जो होती हैं वो एब्सेंट होती हैं, ठीक है, और जो बच्चा है वो वो सब्सटेंस जो है उसको खाता है, ठीक है, ईट करता है। बेसिकली पीका जो है इसकी क्रेविंग होती है बच्चे को और वो उस फूड के लिए आ, निकलता है और उसे ढूंढता है और ढूंढने के बाद उसे वो खाता है। अब वो कौन सा ऐसा फूड है या वो कौन से ऐसे सब्सटेंसेस हैं जो कि हम पीका के अंदर क्लासीफाई करेंगे, जिनको हम कहेंगे कि उनकी जो न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ हैं वो एब्सेंट होती हैं। उसमें आपने अक्सर देखा होगा बच्चे जो हैं वो सॉइल खाते हुए आपको नज़र आएंगे, वाइट चॉक खाते हुए आपको नज़र आएंगे, क्ले खाते हुए नज़र आएंगे, ठीक है। तो इस किस्म की जो चीज़ें हैं जिनके अंदर बेसिकली न्यूट्रिशंस नहीं होती लेकिन बच्चा जो है वो खा रहा होता है, उसे हम पीका डिसऑर्डर कहते हैं। अब ये एक कॉमन प्रैक्टिस है जो कि आपको नज़र आएगा कि बच्चे करते हैं और इसको यूजुअली लोग ये समझते हैं कि it is the routine matter कि बच्चा जो है वो एक ख़ास एज तक खाएगा और उसके बाद वो उसको छोड़ देगा। It is usually said कि ये आयरन डेफिशिएंसी की वजह से जो प्रॉब्लम है ये बच्चे के अंदर अकर होता है, लेकिन फ्यू पीपल सेड कि माइट बी कि इसकी वजह से आयरन डेफिशिएंसी होती है, लेकिन इन बोथ केसेस जो आयरन है वो आपके साइकोलॉजिकल हेल्थ को किसी हद तक इफ़ेक्ट करता है। तो we can say कि जो ना कोई ना कोई साइकोलॉजिकल कॉज जो है वो पीका के पीछे एग्जिस्ट कर रही होती है। पीका डिसऑर्डर जो है इसको जब आपने डायग्नोज करना है या जब आपने इसके सिम्टम्स देखने हैं तो आपने उस कल्चर को भी बड़ा माइन्यूटली देखना है। उसको आपने क्यों माइन्यूटली देखना है? क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें हैं या कुछ ऐसे प्रैक्टिसेस हैं जो कि कल्चरल बाउंड हैं। जिस तरह सेंट्रल जॉर्जिया के अंदर जो वाइट डर्ट है वो खाया जाता है, ठीक है, तो वो चीज़ जो है वो वहाँ की कल्चरल प्रैक्टिस है। तो this is something कि जिस वक्त आपने ये कहना है कि एक जो प्रॉब्लम है, जो फूड इनटेक बच्चा कर रहा है और वो न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ की ज़ीरो है और वो उसको ले रहा है, तो आपने ये भी देखना है कि वो किस कल्चर से बिलोंग कर रहा है, ठीक है। तो अगर तो वो कल्चरली जो फूड है वो नहीं लिया जाता तो फिर हम उस वक्त इसे कहेंगे कि ये पीका डिसऑर्डर है। अब पीका डिसऑर्डर के लिए कोई डायरेक्टली पेरेंट्स आपके पास नहीं आते, it is very rare. Mostly होता क्या है कि जिस वक्त कोई इस किस्म का सब्सटेंस लिया जाता है तो जो बच्चे का स्टमक है उसके बहुत से इश्यूज़ जो हैं वो स्टार्ट हो जाते हैं और उन इश्यूज़ को रिज़ॉल्व करने के लिए जब क्लिनिशियन से।
इंटरेक्ट किया जाता है या उनसे मिला जाता है तो उस वक़्त ये चीज़ डायग्नोज होती है कि मेनली जो बच्चे को प्रॉब्लम है वो पीका है, ठीक है। तो ये इस तरह की पिक्चर जब आपके पास आए जिसमें बच्चे को स्टमक एक्स एंड पेन्स हो रही हों और उसको इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम्स हो रहे हों या इन्फेक्शन हो रहे हों, तो उस वक़्त ये रूल आउट करना बहुत ज़रूरी है कि वो कोई ऐसा सब्सटेंस तो यूज़ नहीं कर रहा जिसकी कोई न्यूट्रिशनल वैल्यू नहीं है। इसमें एक चीज़ और बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, वो ये है कि ऐसे बच्चों का जो बिहेवियर होता है वो सीक्रेट होता है, वो कभी भी ओपनली जाकर बैठ के कोई चीज़ नहीं खा रहे होते, बल्कि मोस्ट ऑफ द बच्चे जो होते हैं और जो लोग होते हैं वो इस चीज़ को बताना पसंद नहीं करते कि they have eaten something which is actually not edible. तो ये बच्चे आम तौर पर बिल्कुल छुप के, बिल्कुल अलग हो के, एक कॉर्नर के अंदर बैठ के अपनी इस किस्म की एक्टिविटी जो है वो कर रहे होते हैं। Thank you.